स्वागत है आप सभी का नए एक वीडियो लेक्चर में। बिहार सर्कल का पोस्टमैन मेल गार्ड का 2020 का क्वेश्चन पेपर हम करेंगे इस वीडियो में। डिपार्टमेंट और जीके के सभी क्वेश्चंस को किया जाएगा और जो डिपार्टमेंट के क्वेश्चंस पूछे गए हैं मोस्टली वो आपके पूछे गए हैं रूल नंबर्स के बारे में, ठीक है। कौन से क्लोज में कौन सी चीज़ आती है, मोस्टली यही क्वेश्चंस इसमें पूछे गए हैं। तो जितने भी इसमें रूल्स आएंगे उनको अच्छे से आपको याद कर लेना है और बाकी जो भी इंपॉर्टेंट होंगे वो हम आपको क्लासेस में अलग से प्रोवाइड करवा देंगे। और साथ में जो रेगुलर क्लासेस हमारी चल रही हैं, आप जुड़ना चाहते हैं मैसेज हमें कर सकते हैं। इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स हम विद सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करवाएंगे और साथ में आपको रेगुलर क्लासेस में हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे हर एक टॉपिक के लिए, वीडियो लेक्चर्स मिल जाते हैं और साथ में आपको पीडीएफ फाइल्स भी मिल जाती हैं और डेली के डेली आपका एग्जाम लिया जाता है। तो कुछ इस तरह से तैयारी रहती है, जुड़कर आप भी फ़ायदा उठा सकते हैं, मैसेज आप हमें कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जितने भी रूल नंबर्स हैं अच्छे से लिख के इनको याद कर लेना और बाकी भी इंपॉर्टेंट जो है वो हम कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, रूल गवर्निंग पैकिंग। और एक चीज़ और इम्पोर्टेंट कि आपके जो भी पोस्टमैन और मेल गार्ड का जब भी एग्जाम होता है तो मोस्टली ये देखा गया है इसमें रूल नंबर और फॉर्म नंबर्स ये दो टॉपिक के ऊपर मेन रहता है, ठीक है। ये ज़्यादा पूछे जाते हैं तो इनके ऊपर आपको खास ध्यान देना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया, पैकिंग को नियंत्रित करने वाला नियम कौन सा है। तो हम पढ़ते हैं पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन में कि पैकिंग तो वो कौन से क्लोज में आती है, rule twelve of post office guide part one, rule fifteen, rule sixteen या फिर रूल नंबर एटीन। तो ये किस में आता है, ये आता है रूल नंबर फिफ्टीन में। तो यहाँ पे आपकी जो बी ऑप्शन है ये सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास है rule governing refusal of articles, लेखों के इनकार को नियंत्रित करने वाला जो नियम है वो कौन सा है। Rule number forty nine of post office guide part one, rule fifty, rule fifty one या फिर रूल नंबर फिफ्टी टू। तो कौन सा है, रूल नंबर फिफ्टी। इसमें क्या आता है आपके पास, रिफ्यूजल ऑफ पोस्टल आर्टिकल्स, डाक लेखों को लेने से इनकार करना। तो बी ऑप्शन आपकी यहाँ पे सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, rule governing manner of affixing postage stamps, डाक टिकट चिपकाने का तरीका कौन से नियम में आता है। Rule number twenty of post office guide part one, rule number twenty two, rule number twenty three या फिर रूल नंबर ट्वेंटी फाइव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, rule number twenty three of post office guide part one में ही आता है, जिसके आपका क्या होता है कि डाक टिकट को चिपकाने का तरीका, manner of affixing postage stamps. अगला क्वेश्चन आपके पास, postman book is printed as, डाकिया पुस्तक किस फोरम में छपी छपाई जाती है, ठीक है, कौन से फोरम में इसको छपाया जाता है। M S twenty six, M S twenty six ये दो बार आ गया, एम एस ट्वेंटी सेवन या फिर एम एस ट्वेंटी सेवन ए। तो यहाँ पे M S twenty six A होगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, इसका सही आंसर आ जाएगा आपके पास C, M S twenty seven के ऊपर इसको छपाया जाता है, ठीक है। कौन से फोरम के ऊपर छपेगी, एम एस ट्वेंटी सेवन के ऊपर छपेगी, सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन आपके पास है supervisor speed post centre submit his daily report in. Supervisor speed post centre का जो होता है वो अपनी दैनिक रिपोर्ट कैसे प्रस्तुत करता है, कौन से फोरम के ऊपर करेगा? M S eighty five, M S eighty four, M S eighty three या फिर एम एस एटी टू। तो कौन से फोरम के ऊपर करता है? ये करता है एम एस एटी थ्री के ऊपर। सी ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास rule governing receipt of articles for delivery, वितरण के लिए वस्तुओं की प्राप्ति को नियंत्रित करने वाला नियम कौन सा है? ऑप्शन है आपके पास rule number 112 of postal manual volume 6 part 3, rule number 113, rule number 114 या फिर रूल नंबर 115। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर जो हो जाएगा आपके पास बी, ठीक है, rule number 113 of postal manual volume 6 part 3 में आता है वितरण के लिए वस्तुओं की प्राप्ति। अगला क्वेश्चन आपके पास rule governing posting of registered newspaper, पंजीकृत समाचार पत्र की पोस्टिंग को नियंत्रित करने वाला नियम कौन सा है? तो ऑप्शंस यहाँ पे क्या बोली गई आपके पास, rule number 58 of postal manual volume 5, rule number 59, rule number 60 या फिर rule number 60 of sixty A of postal manual volume 5। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा A, rule number 58 of postal manual volume 8। और यहाँ पे 58 नहीं होना चाहिए था, 58 ए में आता है ये, तो आपकी ए ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगी। Rule governing treatment of late letters, late letters क्या होते हैं? विलंबित पत्र इन्हें कहा जाता है। तो विलंबित पत्रों के उपचार को नियंत्रित करने वाला नियम कौन सा है? Rule number 61 of postal manual volume 5, rule number 62, rule number 63 या फिर रूल नंबर 64। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? Rule number 61 of postal manual volume 5। अगला क्वेश्चन है rule regarding preservation of seal and bags, बैगों और सीलों की प्रिजर्वेशन के बारे में जो रूल है वो कौन सा है? Rule number 142 of postal manual volume 5, rule number 143, rule number 144 या फिर रूल नंबर 146। तो ये किस में आता है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? बी, ठीक है, ये आता है rule number 143 of postal manual volume 5। अगला क्वेश्चन आपके पास cases which shall always be reported to head of the region, ऐसे मामले जिन्हें हमेशा क्षेत्र प्रमुख कौन होता है आपका पीएमजी, पोस्ट मास्टर जनरल के ध्यान में लाए जाने चाहिए। हाईवे रॉबरी ऑफ मेल और कैश, मेल या डाक की हाईवे पर डकैती यानी कि चोरी हो जाती है, डकैती हो जाती है। All cases under section 52 of post office act, post office अधिनियम की धारा 52 के तहत सभी मामले, इनमें से कोई भी नहीं या फिर बोथ एंड बी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास जो होगा ये होगा डी, बोथ एंड बी, ठीक है, दोनों मामलों को आपको हेड ऑफ रीजन के ध्यान में लाना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके पास period of preservation of invoices of articles received from stock depot is, stock depot से प्राप्त वस्तुओं के बीजकों के संरक्षण की अवधि क्या है? 6 मंथ्स, 18 मंथ्स, 2 इयर्स या फिर 3 इयर्स। तो कितने समय के लिए इनको रखा जाता है, ठीक है, जो भी प्रिजर्व करके रखा जाएगा 3 साल के लिए। तो यहाँ पे आपकी कौन सी ऑप्शन सही हो जाएगी? डी।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, window of mail van section should be kept closed. अनुभाग की मेल वैन की खिड़की कब बंद रखनी चाहिए? Throughout the beat of the section, अनुभाग की गश्त के दौरान। आगे आपके पास when train is in motion, जब ट्रेन गति में होती है। When the train is drawn up at railway platform till departure, train के रेलवे स्टेशन पर आने से लेकर प्रस्थान तक, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा सी, रेलवे रे, ट्रेन के रेलवे स्टेशन पर आने से लेकर रेलवे के प्रस्थान तक जो आपकी अनुभाग की मेल वैन होगी उसकी आपको खिड़की क्या रखनी है, बंद रखनी है। अगला है आपके पास in mail office insured cheque sheet is to be maintained by, डाक कार्यालय में बीमित चेक शीट का रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है? Head sorting assistant supervisor, mail sorting assistant, insured registration PA या फिर एसएसआरएम। तो ये रखा जाएगा बीमित पंजीकरण पीए के द्वारा, ठीक है, इंश्योर्ड रजिस्ट्रेशन पीए के द्वारा रखा जाता है। तो यहाँ पे आपकी सी ऑप्शन सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास है rule regarding second class mail, द्वितीय श्रेणी मेल के संबंध में नियम कौन सा है? Rule number 157 A of postal manual volume 7, rule number 158, rule number 159 या फिर रूल नंबर 160। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास B, rule number 158 of postal manual volume 7 में ये आता है। आगे आपके पास first class head office is under the control and supervision of प्रथम श्रेणी का प्रधान डाकघर किसके नियंत्रण और पर्यवेक्षण के अधीन होता है? Senior post master, branch post master, chief post master या फिर सब पोस्ट मास्टर। तो किसके होता है? Chief post master. C option आपकी यहाँ पे सही हो जाएगी। जो आपका मुख्य डाकपाल होता है, चीफ पोस्ट मास्टर होता है, उसके पर्यवेक्षण और नियंत्रण में रहता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास franking machine issued under the valid licence of head of postal division can be used. तो जो पोस्टल आपकी फ्रैंकिंग मशीन होती है उसके लिए जो लाइसेंस होता है वो कौन इशू करता है? यहाँ पे दिया हुआ है हेड ऑफ पोस्टल डिवीजन, यानी कि सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट। लेकिन ये जो मशीन होगी आप यूज़ कहाँ पे कर सकते हैं? सबसे पहले in that particular postal division only, केवल उसी विशेष डाक मंडल में आप कर सकते हैं। दूसरा आपके पास एनीवेयर इन इंडिया, भारत में कहीं भी आप कर सकते हैं, एनीवेयर इन सर्कल या फिर अपने सर्कल में कहीं भी कर सकते हैं, या फिर एनीवेयर इन दी वर्ल्ड। तो कहाँ पे कर सकते हैं? In that particular postal division only, केवल उसी विशेष डाक मंडल में जहाँ पे आपका लाइसेंस जो है इशू किया गया होगा तो उसी में किया जाएगा। तो यहाँ आपकी आपकी सही ऑप्शन आ जाएगी ए। अगला क्वेश्चन आपके पास stamps other than Indian stamps which can not be recognised in payment of postage. भारतीय डाक टिकटों के अलावा अन्य डाक टिकट जिन्हें डाक प्रभार के भुगतान के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता है उन्हें क्या किया जाएगा? शैल बी डिफेस्ड। उसके बाद है such articles shall be detained by post office, ऐसी वस्तु को डाकघर द्वारा रोक लिया जाएगा।
Shall be removed from article या फिर लेख से हटा दिया जाएगा, शैल not be defaced या फिर विरूपित नहीं किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? शैल not be defaced, इनको विरूपित नहीं करना चाहिए, तो आपकी डी ऑप्शन सही हो जाएगी, ठीक है। जो भी आपकी भारतीय डाक टिकटें होती हैं जिनका यूज़ किसके लिए करते हैं, पोस्ट आप डाक प्रभार के भुगतान के लिए करते हैं। अगर उसके अलावा कोई अन्य स्टैम्प्स लगाई गई हों तो उनको आपने विरूपित नहीं करना है, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which is not true regarding post restant. Post restant के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? It is intended to be used by travellers and strangers, इसका उपयोग यात्रियों और अजनबियों द्वारा किया जाता है। They can not use it after three months, वे तीन महीने के बाद इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। Such article is kept for one year in post office, ऐसा लेख जो होता है पोस्ट ऑफिस में एक साल तक रखा जा सकता है। There must be name of addressee and post office on such article. तो जो पोस्ट रेस्टेंट से संबंधित आपके लेख होते हैं, ठीक है, जिनको as a post restant article की तरह भेजा जाता है, तो वो किसके लिए होते हैं? स्ट्रेंजर्स जो आपके या अजनबी होते हैं या दूसरे ट्रैवलर्स होते हैं उनके लिए होते हैं, तो ये सही हो जाएगी। वे तीन महीने के बाद इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, इस सेवा का लाभ तीन महीने के बाद नहीं उठाया जा सकता है, बिल्कुल ये भी सही हो जाएगा। ऐसे लेख को, ऐसे लेख के ऊपर प्राप्तकर्ता और डाकघर दोनों का ही नाम होना चाहिए, तो ये भी सही हो जाएगा। तो गलत कौन सा है? Such article is kept for one year in post office, ऐसे लेख को एक साल तक डाकघर में रखा जाता है, जो कि गलत है। ऐसे जितने भी लेख होते हैं जिनको as a post restant article भेजा जाता है, एक महीने से ज़्यादा उनको पोस्ट ऑफिस में नहीं रोक सकते हैं। और यहाँ पे दूसरी चीज़ क्या है, अगर वीपी आर्टिकल होगा सिर्फ सात दिन तक रोका जाएगा। सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Which is not true regarding direct post. Direct post के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? Minimum quantity shall be one thousand articles, लेखों की न्यूनतम संख्या एक हज़ार होगी। Length and width shall not exceed A three size, लंबाई और चौड़ाई ए थ्री आकार से अधिक नहीं होनी चाहिए। Article shall have proper address, लेख पर उचित पता होगा। ऑल the above. तो इनमें से हमें क्या बताना है, कौन सा सत्य नहीं है। तो सत्य कौन सा नहीं है, इसमें सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। जो डायरेक्ट पोस्ट के तहत आप आर्टिकल्स को पोस्ट करेंगे उनके ऊपर कोई भी एड्रेस नहीं होता है। और यहाँ पे मिनिमम क्वांटिटी वन थाउजेंड है, बिल्कुल सही है। और जो साइज़ होता है ए थ्री साइज़ होना चाहिए, तो ये भी सही है। तो आपकी सी ऑप्शन सही हो जाएगी। Which of following is prohibited in inland postal transmission? अंतर्देशीय डाक प्रसारण में निम्न में से कौन प्रतिबंधित है? Explosive under Indian explosive act 1884, भारतीय विस्फोटक अधिनियम अठारह के तहत विस्फोट, एनी लिविंग थिंग कोई भी जीवित वस्तु, या फिर उसके बाद है gold coin exceeding twenty thousand rupees value, या फिर ऑल the above. तो कौन से प्रोहिबिट हैं? ये सारे ही प्रोहिबिट हैं, ठीक है। बीस हज़ार रुपये से अधिक के सोने के सिक्के आप नहीं भेज सकते हैं। कोई भी जीवित वस्तु नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसमें कुछ एक आपकी है एक्सेप्शन जिसमें आप भेज सकते हैं, कोई आप मधुमक्खियाँ भेज सकते हैं, कुछ एक चीज़ें हैं जिनको भेजा जा सकता है, लेकिन कोई भी जीवित और चीज़ नहीं आपकी होनी चाहिए और विस्फोट की सामग्री नहीं होनी चाहिए। तो आपकी कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी? डी। अगला क्वेश्चन आपके पास, which is not true regarding features of international tracked packet service. अंतर्राष्ट्रीय ट्रैक्ड पैकेट सेवा की विशेषताओं के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? तो सबसे पहली ऑप्शन आपके पास दी हुई है packets only up to five K G can be sent, पाँच किलोग्राम तक के पैकेट भेजे जा सकते हैं। Does not need custom declaration clearance, custom clearance की आवश्यकता नहीं होती है। Track and trace facility not available, ठीक है। और उसके बाद बोला गया है available only for Asia Pacific countries, केवल एशिया प्रशांत देशों के लिए उपलब्ध होगी। तो इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा D, available only for Asia Pacific countries. और इसमें मैक्सिमम आप कितना भेज सकते हैं? टू के जी भेज सकते हैं, ये हो जाएगा। और कस्टम क्लियरेंस की आवश्यकता होती है, वो करवानी पड़ेगी। ट्रैक एंड ट्रेस फैसिलिटी आपको मिल जाती है, तो डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, ये गलत है, सॉरी ये सही है, बाकी तीनों गलत हैं। अगले आपके पास which is not true regarding insured bag, बीमाकृत बैग के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? Gives cover to insured parcel, बीमित पार्सल को कवर देता है। These do not contain any list of contents, इसमें सामग्री की कोई सूची नहीं होती है। These are not due bags, never enclose inside parcel bag और मेल बैग। तो जो बीमित थैले होते हैं क्यों इनका यूज़ किया जाता है? ताकि जो आपके इंश्योर्ड पार्सल्स होते हैं, बीमित पार्सल होते हैं, उनको कवर दिया जा सके, उनको सुरक्षा दी जा सके। और इसमें कोई भी लिस्ट नहीं होती है, सामग्री आप जो भी भेज रहे हैं वो किसमें रहेगी? रजिस्टर्ड लिस्ट में रहेगी। और ये ड्यू बैग नहीं होते हैं, जब ज़रूरत होती है तभी इनको बनाया जाता है, इसलिए किसमें आएंगे? अनयूजुअल में। और इनको आपको हमेशा पार्सल बैग या मेल बैग के अंदर भेजना होता है, लेकिन यहाँ पे बोला गया नेवर एनक्लोज, कभी इनको इसमें बंद ही नहीं करते हैं। तो कौन सा आपका सत्य नहीं है? डी ऑप्शन आपकी सही नहीं है। चलिए आपका अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, which is true regarding special bag, wish bag के संबंध में कौन सा सत्य है? इसमें पहला दिया हुआ है आपके पास these are due bags, ये दे थैले होते हैं। ड्यू बैग्स मतलब क्या होते हैं? ऐसे थैले जिनको समय समय पर बनाना पड़ता है, या तो डेली बनाए जाते हैं या रेगुलर इंटरवल्स के ऊपर इनको बनाया जाता है। कंटेन्स रजिस्टर्ड आर्टिकल्स ओनली, इसमें केवल पंजीकृत लेख शामिल होंगे। Contains correspondence between two branch office, दो शाखा कार्यालयों के बीच पत्राचार होता है। When dispatched they are treated as unusual bag. तो इसमें हमें क्या बताना है कि कौन सा सत्य है। तो सत्य कौन सा है? ये आपके अनयूजुअल बैग्स की तरह इनको ट्रीट किया जाता है जब प्रेषित किए जाते हैं। और दूसरी बात, ये ड्यू बैग नहीं होते हैं। तीसरी बात, इसमें आपके रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड, पंजीकृत और अपंजीकृत दोनों तरह के लेख रहते हैं। और इसमें क्या किसके लिए होता है? जो आपके हाई ऑफिसर्स टूर पे जाते हैं उनके लिए होता है। अब कुछ एक होते हैं स्टूडेंट्स जिनको इसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है समझने में। एक होता है आपका स्पेशल बैग।
दूसरा होता है कैंप बैग। अब कैंप बैग जो होता है ना, उसका यूज़ कब किया जाता है, मान लीजिए ये क्या है, एक ऑफिसर है, ये हेडक्वार्टर है, सॉरी यहाँ पे इसको हेडक्वार्टर कर लेते हैं, इसको ऑफिसर कर लेते हैं। अभी क्या हुआ कि ये वाला ऑफिसर जब भी हेडक्वार्टर से कहीं बाहर जाएगा तो इसने कोई भी दस्तावेज भेजने हैं अपने हेडक्वार्टर या सेक्रेटरीट को, तो ये कैंप बैग का यूज़ करेगा, या फिर हेडक्वार्टर ने इसको भेजने अपने जो भी ऑफिसर और टूर पर गया है तो वो भी किसका यूज़ करेगा, कैंप बैग का यूज़ करेगा। तो ये हो जाएगा कैंप बैग। और जो स्पेशल बैग होता है वो आपके किसके लिए होता है, उसमें आपके कोई भी रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स होते हैं जो लोगों द्वारा भी भेजे जा सकते हैं, ठीक है, किसी को जो सरकार के उच्च अधिकारी होते हैं या बाकी जो भी हमने लिस्ट की हुई है 206 में पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट 1 में, तो उसके हिसाब से उनके लिए यूज़ किया जाता है स्पेशल बैग। तो ये दोनों में फ़र्क होता है। अगले आपके पास rule regarding post resident. Post resident के संबंध में नियम कौन सा है, post office guide part 1 rule 60, rule number 65, rule number 67 या फिर रूल नंबर 72। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा post office guide part 1 rule number 65 में आपके पोस्ट रेस्टेंट आर्टिकल्स के बारे में दिया गया है। अगला है आपके पास which of the following is not true regarding BO daily account. BO daily account के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? SPM will verify all daily accounts of BOs. SPM कौन होता है? सब पोस्ट मास्टर, जो एसओ का इंचार्ज होता है, वो बीओ के सभी दैनिक खातों का सत्यापन करता है। SPM must verify postage in transit, पारगमन में जो भी पोस्टेज होते हैं उनको वेरीफाई करता है, उनका सत्यापन करता है। SPM will sign BO daily account each day, ठीक है। एसपीएम क्या करता है, डेली बीओ जो भी डेली अकाउंट आते हैं उनको उनके ऊपर साइन करता है। और उसके बाद है rules regarding BO daily account are contained in rule number 3 of postal manual volume 6 part 3। BO दैनिक खाते से संबंधित नियम पोस्टल मैनुअल खंड 6 भाग 3 के नियम 3 में निहित है। तो ये गलत है, ठीक है, डी ऑप्शन आपके गलत है, बाकी तीनों सही है। तो ये आपका इसका जो आएगा ये कौन से रूल में आता है, रूल नंबर 2 में आता है, ठीक है, 3 में नहीं है, 2 में, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। तो ये बहुत ही यहाँ पे और से क्वेश्चन पूछे गए हैं इस क्वेश्चन पेपर में। तो एक चीज़ ध्यान रखना, इसमें मैथ और जीके अगर आपका बिल्कुल सही है, आपने अच्छे से तैयारी कर रखी है, उसमें पूरे मार्क्स लाने की कोशिश करें। इसमें जो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, बाकी आपको जैसा ठीक लगे, ठीक है, उसके ऊपर टिक लगा के आ जाओ, क्योंकि जो क्वेश्चंस आपके लिए आउट ऑफ सिलेबस है ना भाई, वो सभी के लिए आउट ऑफ सिलेबस होंगे। किसी ने भी नहीं सोचा होगा कभी कि ऐसा क्वेश्चन पेपर भी आ सकता है जिसमें वो रूल्स नंबर भी पूछ लिए आपके सिलेबस में है भी नहीं, ठीक है, तो वो वाले रूल्स भी आपसे पूछे गए हैं। तो सभी के लिए आउट ऑफ सिलेबस, लेकिन अभी पूछे गए हैं तो एक बार इनको कर लेना, हो सकता है दोबारा कभी आ जाए तो आपको आने चाहिए। लेकिन इस सभी के लिए आउट ऑफ सिलेबस है, तो पैनिक नहीं होना है भाई, इसको छोड़ना है डिपार्टमेंट को, जीके और मैथ में चले जाना है, ठीक है। अभी तो ये अलग ही हो गया आपका, अभी तो पोस्टमैन वाला सिर्फ उसमें थोड़े से टॉपिक आएंगे, लेकिन mts वाला अच्छे से निकल जाए, बस इतनी कोशिश करना। इस तरह का पोस्टमैन वाले क्वेश्चन पूछे जाए तो फिर आपको उसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। अगले आपके पास rule regarding cash office is contain in, तो नकद कार्यालय के संबंध में जो नियम है वो कहाँ पे निहित है? Rule number 4 of post manual volume 6 part 3, rule number 5, rule number 6 या फिर रूल नंबर 7। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास rule number 7 of postal manual volume 6 part 3 में ही आता है, डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
अगले आपके पास SO is supplied with funds in the following way when cash is insufficient. तो अपर्याप्त नकदी होने पर एसओ को कौन कौन से तरीकों से धन आपूर्ति की जाती है? तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन किसका है? पीए वालों के सिलेबस का है, तो आपसे भी पूछा गया है, तो अभी कर लो अच्छे से, ठीक है, अभी पूछा गया है तो कर लेना चाहिए। By drawing cash from the bank station और इट्स स्टेशन, उसके बाद आपके पास by remittance from other SO, by remittance from HO या फिर ऑल the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा? ऑल the above. अपने स्टेशन के बैंक से नकद आहरण करके लिया जा सकता है, उसके बाद दूसरे किसी एसओ से प्रेषण द्वारा लिया जा सकता है या फिर एचओ से मंगवा सकते हैं। तो इन सभी तरीकों से एसओ के पास अगर जो भी अभी बैलेंस होता है कि इतना बैलेंस आपके पास होना चाहिए या उसको ज़्यादा की ज़रूरत है, किसने विड्रॉ करवाना है, ज़्यादा पैसे चाहिए, तो ऐसी स्थिति में वो कैसे पैसे की आपूर्ति करेगा, कहाँ से लाएगा, तो इन सभी तरीकों से ला सकता है। अगला है आपके पास which of the following is true, इनमें से सच क्या है? Rule regarding account bag is contained in rule number 42 of postal manual volume 6 part 3। तो यहाँ पे जो बोला गया है कि आपका अकाउंट बैग से संबंधित रूल है वो कहाँ पे है? Rule number 42 postal manual volume 6 part 3 में है। दूसरा यहाँ पे क्या बोला गया है आपके पास, यहाँ पे बोला गया है account bag of SOs will be opened by treasurer. जो सब ऑफिस के, ठीक है, उप डाकघरों के खाता थैले होते हैं उनको कौन खोलता है? कोषाध्यक्ष, ट्रेजरर खोलता है। Cash bag from SOs is not a due bag. SO से जो नकद बैग भेजा जाता है वो दे बैग नहीं होता, यानी कि जब कैश वगैरह भेजना है तभी उसका यूज़ किया जाएगा। Cash bag shall be kept overnight under the joint custody of treasurer and a PA. तो ये कैश बैग जो होता है रात भर कोषाध्यक्ष और एक पीए की संयुक्त अभिरक्षा में रहता है। तो हमें क्या बताना है इनमें से सच क्या है? तो अभी आपको अगर अच्छे से आपने पढ़ा हुआ है तो ये देखिए एसओ के जो नकद थैले भेजे जाते हैं, नकद बैग जो भेजे जाते हैं वो ड्यू बैग नहीं होते हैं, वो जब ज़रूरत होती है तभी बनाए जाते हैं। तो सच क्या है, यही वाला सी ऑप्शन आपकी बिल्कुल सही है, बाकी आपको नहीं भी पता है तो कोई बात नहीं, लेकिन सी तो सही है तो उसके ऊपर टिक लगा सकते हैं। अगले आपके पास which of the following is correct regarding postal manual volume 6 part 3। Postal manual volume 6 भाग 3 के संबंध में निम्न में से कौन सा सही है? Closing of bags for BOs rule number 64, BOs के लिए बैग बंद करना रूल नंबर 64 में आता है, बिल्कुल सही है। आगे आपके पास checking of BO daily account rule number 69 में आता है, वीओ समरी रूल नंबर 87 में, और उसके बाद बोला गया आपके पास instructions for delivery rule number 114 में आती हैं। तो यहाँ पे हमें क्या बताना है इनमें से कौन सा करेक्ट है, तो कौन सा सही हो जाएगा? इसका सही आंसर आपके पास जो आ जाएगा ए आएगा, ए, ठीक है। क्लोजिंग ऑफ बीओ बैग्स किससे संबंधित है आपका? क्लोजिंग बैग आपका ये रूल नंबर 64 से संबंधित है, rule number 64 postal manual volume 6 part 3। बाकी आपका ये जो 69 है ये गलत है, ठीक है। बीओ डेली अकाउंट की जांच किसमें आता है? रूल नंबर सिक्सटी एट में आएगा। और दूसरा आपके पास इंस्ट्रक्शंस फॉर डिलीवरी आता है रूल नंबर वन वन फाइव में आता है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है आपके पास, post office guide part one rule seventeen contains, डाकघर गाइड भाग वन के नियम सतारह में क्या शामिल है? Franking machine, posting of coins, packing और सीलिंग। तो ये तो चलिए post office guide part one का क्वेश्चन है, ये तो जायज़ है, ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है कि क्वेश्चन आपके जो रूल नंबर सेवनटीन है पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन का, ये किससे संबंधित है? पोस्टिंग ऑफ कॉइन्स, सिक्कों को पोस्ट करने से संबंधित है। तो यहाँ पे आपकी जो सी ऑप्शन आ जाएगी बी। अगला है आपके पास, which of the following article must be presented in post office for booking. निम्न में से कौन सा लेख बुकिंग के लिए डाकघर में प्रस्तुत किया जाना चाहिए? Registered letter, VPP article, insured article या फिर ऑल the above. तो कौन से इन सभी को अगर आपने इनको पोस्ट करना है, कोई भी वीपी आर्टिकल है, रजिस्टर्ड लेटर है या इंश्योर्ड लेटर है, तो इनको आप एक आपको काउंटर पर प्रस्तुत करना चाहिए, डाकघर में प्रस्तुत करना चाहिए, लेके आना चाहिए। अगला है आपके पास, which of the following is true, इनमें से कौन सा सच है? पोस्ट ऑफिस गाइड वन, ठीक है, rule number eighteen deals with articles bearing indefinite address. Post office guide one नियम अट्ठाईस अनिश्चित पते वाले लेखों से संबंधित है। तो यहाँ पे ये तो गलत है, ठीक है, किससे संबंधित होते हैं आपके मेल्स फॉर नेवी पर्सनल, जो नेवी वाले होते हैं उनको कैसे पत्राचार भेजना है, तो ये तो गलत हो गया। अगला है आपके पास post office guide part one rule thirty deals with addition of senders address. Post office guide भाग वन नियम तीस जो है वो प्रेषकों के पतों को जोड़ने से संबंधित है, यानी कि आर्टिकल के ऊपर जो एड्रेस लिखते हैं उससे संबंधित है। और उसके बाद आपका क्या दिया हुआ है आपके पास यहाँ पे दिया है as per post office guide part one rule number twenty eight articles with indefinite address shall not be delivered. Post office guide भाग वन नियम अट्ठाईस किसके लिए है? अनिश्चित पते वाले लेख जो है उनको वितरित नहीं किया जाएगा। तो ये जो आपका रूल नंबर ट्वेंटी एट तो मैंने बता दिया मेल्स फॉर नेवी पर्सनल, ठीक है, जो होते हैं नेवी वाले उनके लिए होता है। और उसके बाद आपके पास कौन सा है rule number twenty nine of post office guide part one is about mails to navy personnel. तो ये पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन का नियम ट्वेंटी नाइन नौसेना कर्मियों को मेल के बारे में, तो ये तो मैंने बता दिया ट्वेंटी एट वाला है। और ट्वेंटी नाइन वाला जो आएगा वो कौन सा आएगा? आर्टिकल्स वेयरिंग इंडेफिनेट एड्रेस, अनिश्चित पते वाले लेखों से संबंधित होता है। और आपका ये वाला भी गलत हो गया, सही कौन सा बच गया आपका बी, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी। रूल नंबर थर्टी किससे संबंधित है आपका? जी किसी भी आर्टिकल के ऊपर जो सेंडर का एड्रेस लिखा जाता है, ठीक है, वो क्यों लिखा जाता है, कैसे लिखा जाता है, इससे संबंधित है। तो यहाँ पे आपकी जो सही ऑप्शन आ जाएगी बी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास, which of the following is true, इनमें से कौन सा नॉट ट्रू, ठीक है, कौन सा सही नहीं है। Registered article may be detained for seven days if address is not found. पंजीकृत वस्तु को सात दिनों के लिए हिरासत में लिया जा सकता है यदि प्राप्तकर्ता नहीं मिलता है। अगर कोई भी रजिस्टर्ड लेटर भेजा है किसी के लिए और वो मानो घर पे नहीं मिलता है, ठीक है, घर पे ताला लगा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में उस रजिस्टर्ड लेटर को सात दिनों तक डाकघर में रोका जा सकता है। Registered article in a large number to a To be delivered to a firm may be entered in special duplicate list. एक फर्म को वितरित करने के लिए जब भी बड़ी संख्या में आपके पास कौन सी वस्तुएं होती हैं, पंजीकृत वस्तुएं होती हैं, तो उनको एक विशेष डुप्लीकेट सूची में दर्ज किया जाना चाहिए। लेकिन इसमें एक और भी शर्त है कि उसमें कोई भी ऐसे आर्टिकल नहीं होने चाहिए जिसमें कोई भी चार्जेस ड्यू हैं, तो ये ऐसे आर्टिकल नहीं होने चाहिए। तो उसमें उसके बाद आपने अगली ऑप्शन क्या बोली गई है, parcel weighing more than ten K G will be delivered only through delivery window. दस किलोग्राम से अधिक वजन का पार्सल केवल डिलीवरी विंडो के जरिए ही वितरित किया जाएगा। और उसके बाद आपकी डी ऑप्शन बोली गई है, parcel which does not exceed ten K G in weight shall be issued for delivery twice. दस किलोग्राम से अधिक का कोई भी पार्सल है तो उसको वितरण के लिए दो बार इशू किया जा सकता है। मान लीजिए पहली बार आपका एड्रेस ही नहीं मिला तो उसको दूसरी बार फिर से इशू किया जा सकता है, तो यह गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका दस किलोग्राम से कम का पार्सल है, वितरण के लिए सिर्फ एक ही बार इशू किया जाएगा। अगर वितरित नहीं हो पाया तो सेकेंड टाइम उसको इशू नहीं किया जाएगा पोस्टमैन को, अगली बार उसका जो वितरण होगा वो डाकघर खिड़की पर ही किया जाएगा। और 10 किलोग्राम से अधिक का है तो उसका जो वितरण है वो सिर्फ पोस्ट ऑफिस विंडो पर ही किया जाएगा। और बाकी आपकी पहली दो ऑप्शंस बिल्कुल सही है, तो आपकी इसमें डी ऑप्शन ये गलत है, मतलब इसका आंसर जो है ये सही आ जाएगा सी डी, लेकिन ये गलत दिया हुआ है यहाँ पे। अगला है आपके पास पोस्ट ऑफिस में recover charges due for delivery for addressee if he refuses to pay. तो यदि प्राप्तकर्ता डाक शुल्क का भुगतान करने से इनकार कर देता है तो डाकघर उससे शुल्क कैसे वसूलेगा। अब कोई मेरे जैसा है, उसने क्या किया, आर्टिकल के ऊपर कोई मेरे को आर्टिकल भेजा किसी ने और उसके ऊपर चार्जेस कैसे हैं, ड्यू चार्जेस हैं, मतलब कि पोस्ट ऑफिस को देने हैं और मैं आर्टिकल ले लेता हूँ लेकिन चार्जेस देने से मना कर देता हूँ। अभी क्या करेंगे आप, मुझे पीटेंगे या आप क्या करेंगे, ठीक है, वही आपसे पूछा गया है। By withholding the article, ठीक है, आप लेख को रोक सकते हैं। उसके बाद है it is contained in rule number 52 of post office guide part one, यह है पोस्ट ऑफिस गाइड भाग वन के नियम बावन में दिया हुआ है, both the above are correct या फिर both the above are incorrect. तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर सी, ठीक है, ये दोनों ही बिल्कुल सही है। 35 की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, सी, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास बोला गया है rule governing air mail services, air mail सेवाओं को नियंत्रित करने वाला नियम, post office guide part one rule number one five three, one five seven, one six three या फिर 167। तो 36 की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, यहाँ पे post office guide part one rule number 157 में ये दिया हुआ है। तो ये देखो, ये अभी आपके है नहीं सिलेबस में, लेकिन पूछा गया है तो ये पीए वालों को करवाया जाएगा ये क्वेश्चन पेपर, क्योंकि उनके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है आपके पास rule governing insurance of postal articles, डाक वस्तुओं के बीमा को नियंत्रित करने वाला नियम, post office guide part one rule one seven one, one six two, one seventy या फिर 172। तो इसका सही आंसर क्या आप, आपके पास आ जाएगा, इसका सही आंसर होगा डी, रूल नंबर 172 में ही आता है। और 171 में क्या आता है, cases in which registration is compulsory, ठीक है, कौन कौन से केसों में आपको रजिस्ट्रेशन जो है वो करवानी पड़ेगी। और 162 में आता है आपके पास रजिस्ट्रेशन के बारे में। और चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोला गया है, रूल गवर्निंग प्रोहिबिटेड आर्टिकल्स। तो ये तो चलो आपको आना चाहिए क्योंकि ये सिलेबस का है। निषिद्ध लेखों को नियंत्रित करने वाला नियम कौन सा है, post office guide part one rule number two two nine, Two zero five, two zero nine या फिर टू वन फाइव। तो ये किसमें आता है आपके पास? टू ज़ीरो नाइन से टू वन फोर तक आता है, दो सौ नौ से लेके दो सौ चौदह तक आता है। तो इसमें से आंसर क्या आएगा आपके पास? सी, ठीक है। थर्टी एट की सही ऑप्शन क्या हो जाएगी आपके पास? सी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, एक्सप्रेस पार्सल इज डिलीवर्ड. जो एक्सप्रेस पार्सल होता है ये कहाँ पे वितरित किया जाएगा? टू दी डोर स्टेप, घर पे आपके दरवाजे तक छोड़ा जाएगा। Partially at window, partially at the door steps, या फिर as per demand of the customer, customer की मांग के अनुसार only at the post office, केवल डाकघर में किया जाएगा। तो कहाँ पे किया जाता है? दरवाजे तक इसका वितरण किया जाता है। तो आपकी ऑप्शन सही हो जाएगी। अगले आपके पास address of payee of an E M O which has not been paid can be changed on payment of second commission which is equal to. अभी यहाँ पे देखिए दो प्रकार की चेंजेस होती हैं। एक चेंज होती है कि आप उसमें एड्रेस चेंज करना चाहते हैं, ऑफिस ऑफ पेमेंट का चेंज जो है, ऑफिस ऑफ पेमेंट जो है वो चेंज करना चाहते हैं। और दूसरी जो होती है वो होती है आपके एड्रेसी के बारे में, जो आपने एड्रेसी तो नहीं होता है, आप मनी ऑर्डर में क्या कहते हैं उसको पेई कहा जाता है। तो जो पेई होता है जिसके लिए वो मनी ऑर्डर भेजा गया है, तो उसका अगर नाम चेंज करना है, ठीक है, उसके बारे में चेंज करनी है, तब आपसे कमीशन भी लिया जाता है। अभी यहाँ पे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, ई एम ओ के प्राप्तकर्ता का पता आपको बदलना है, यानी कि प्राप्तकर्ता सेम रहेगा लेकिन उसका एड्रेस आपको चेंज करना है जिसका भुगतान नहीं किया गया हो, दूसरे कमीशन के भुगतान पर बदला जा सकता है जो कि बराबर होगा। तो आपको यहाँ पे पूछा गया है कि आपने प्राप्तकर्ता जो भी पेई होगा उसका एड्रेस आपने चेंज करना है, तो क्या कमीशन आपसे लिया जाएगा? Without additional charge on the remitter twenty five percent of first commission on the remitter, या फिफ्टी परसेंट या फिर टेन परसेंट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? इसमें आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे, बिना अतिरिक्त शुल्क के यह काम कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने प्राप्तकर्ता का नाम चेंज करना है तब आपसे जो लिया जाएगा वो क्या लिया जाएगा? इक्वल टू फर्स्ट कमीशन, वो कमीशन लिया जाएगा जो आपने पहले कमीशन दिया उसके बराबर आपसे दूसरा कमीशन लिया जाएगा। अगले आपके पास A P Y is available for an individual who has attained the age of. A P Y किसके लिए होगा, ठीक है, किस एज के ग्रुप वालों के लिए रहेगा? eighteen years and is below forty five years, अठारह साल से ऊपर होना चाहिए और फोर्टी फाइव से कम होना चाहिए। eighteen years and is below thirty five years, eighteen and forty years या फिर एटीन एंड फिफ्टी ईयर्स। तो ये अठारह से चालीस वर्ष के बीच का होना चाहिए कोई भी इंडिविजुअल जो ए पी वाई लेना चाहता है। क्या होती है ए पी वाई? अटल पेंशन योजना। अगले आपके पास gazetted head post office are under the control and supervision of. राजपत्रित प्रधान डाकघर किसके नियंत्रण और पर्यवेक्षण के अधीन होते हैं? H S G one post master, grade two post master, group B या फिर इंस्पेक्टर। तो ये ग्रुप बी पोस्ट मास्टर के अधीन होते हैं। फोर्टी टू की से ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? सी। अगला क्वेश्चन आपके पास के key of case transit bag is to be forwarded in. Case transit bag की चाबी को कैसे भेजा जाना चाहिए? तो ऑप्शन है आपके पास ओपन कंडीशन में, खुली स्थिति में आप भेज सकते हैं, रजिस्टर्ड कवर में, ऑर्डिनरी कवर में या सील्ड कवर में। तो इसको हमेशा सील बंद करके भेजा जाना चाहिए, तो डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
अगले आपके पास which of the following regarding post office guide is not correct. डाकघर गाइड एक के संबंध में निम्न में से कौन सा सही नहीं है? तो पार्ट वन जो है rules and regulations of inland post जो आपके पास बिल्कुल सही है। और पार्ट टू की बात करें ये किससे संबंधित है, rules and regulations of foreign post. Part three की बात करें रूल्स रिगार्डिंग पीएलआई, और पार्ट फोर की बात करें पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक। तो इसमें हमें क्या बताना है, कौन सा करेक्ट नहीं है, तो इसका सही आंसर आएगा आपके सी। पार्ट थ्री जो है पीएलआई से संबंधित है, ये गलत है, बाकी आपके सभी सही हैं। अगला है आपके पास post office guide part one rule number 94 contains. तो पोस्ट ऑफिस गाइड भाग वन का नियम जो है 94, इसमें क्या शामिल है, succession and complaint book, secrecy, acceptance of cheques, issue of post office form. So इसका सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा एक्सेप्टेंस ऑफ चेक। जो चेक होते हैं वो स्वीकार करना कैसे किए जाएंगे, ठीक है, मिनिमम कितना होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं आपकी सी, आउट ऑफ सिलेबस है ये भी, आप इसको भी छोड़ सकते हैं। अगला आपके पास rule number 102 of post office guide part one is regarding post office guide भाग वन का नियम 102 किससे संबंधित है, biological specimens, open panel envelopes, transparent envelopes या फिर सिनो सिनेमेटोग्राफ फिल्म्स होते हैं। तो ये किससे संबंधित है, डी ऑप्शन आपकी सही होगी, सिनेमेटोग्राफ फिल्म से ये संबंधित है। अगला है आपके पास dimensions of post cards of private manufacturers can be, निजी निर्माता के पोस्ट कार्ड के आयाम क्या हो सकते हैं। तो ऑप्शंस यहाँ पे देख लीजिए, आपके पास क्या बोला गया है, not greater than 15 centimeter by 10.5 centimeter and not less than 10 centimeter by 7 centimeter। और दूसरी ऑप्शन देख लीजिए, तीसरी भी देख लीजिए, फोर्थ भी आप देख लीजिए, इसका आंसर क्योंकि ए ही है आपका, ये 15 सेंटीमीटर बाई टेन टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 10 सेंटीमीटर बाई 7 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। अगले आपके पास which is not true regarding registered newspaper, पंजीकृत समाचार पत्र के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है। It shall be published at intervals not more than 31 days, यह 31 दिनों से अधिक के अंतराल पर प्रकाशित नहीं किया जाएगा। It shall have bonafide list of subscribers, इसमें ग्राहकों की प्रमाणित सूची होगी। It can not have advertisement, इसमें विज्ञापन नहीं होते हैं, या फिर it can have political news, इसमें पॉलिटिकल न्यूज़ हो सकती है। तो इसमें हमें क्या बताना है, सत्य कौन सा नहीं है, it can not have advertisement, तो इसमें एडवर्टाइजमेंट भी होती है। तो 48 की जो सी ऑप्शन आपके पास आ जाएगी, ये आ जाएगी आपके पास C, it can have advertisement also. अगला है आपके पास rule regarding redirecting of mail, mail के पुनर्निर्देशन के संबंध में नियम। तो यहाँ पे rule number 67 of post office guide part 1, rule number 74, rule number 77 या फिर रूल नंबर 82। तो 49 की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, rule number 67 of post office guide part 1, A option आपकी सही हो जाएगी।
अगले आपके पास rule number 136 of post office guide part one contains post office guide भाग वन के नियम 136 में क्या शामिल है? Exception from postal fee for blind literature packets, अंध साहित्य पैकेट के लिए डाक शुल्क में जो छूट मिलती है उससे संबंधित है, कस्टम क्लियरेंस से संबंधित है, फ्लैटली डिपॉजिट अकाउंट या फिर इंश्योर्ड आर्टिकल से संबंधित है। तो फिफ्टियथ की से ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, exemption from postal fee for blind literature packet, तो ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। तो ये था बिहार सर्कल का क्वेश्चन पेपर। हार्डली आपके सिलेबस में से यहाँ पे पंद्रह ही क्वेश्चन जो है वो पूछे गए होंगे, तो वो पंद्रह तो एटलीस्ट आपको अच्छे से आते होने चाहिए, ठीक है। बाकी मैं नहीं बोलूँगा कि आपको सभी आते होने चाहिए क्योंकि सिलेबस के नहीं है तो आएंगे भी कैसे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जीके वाले आपको आने चाहिए और मैथ तो आपके सारे सही होने चाहिए, ठीक है, उसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। तो चलिए एक बार देख लेते हैं आपके जीके वाले क्या बोला गया है। Which among following Europeans were the last to come to pre independence India? निम्न यूरोपियन में से कौन स्वतंत्रता पूर्व भारत में आने वाले अंतिम व्यक्ति थे? डच है, इंग्लिश है, फ्रेंच या फिर पुर्तगाली। तो कौन थे यहाँ पे आपका सही आंसर आ जाएगा सी, फ्रेंच थे। अगले आपके पास who was governor general of India during 1857 revolt, अठारह सौ सतवंजा के विद्रोह के दौरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Canning, Lord Dalhousie, Lord Hardinge या फिर लॉर्ड लिटन। तो कौन थे? 52 की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी, लॉर्ड कैनिंग थे। ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास quit India movement was launched in response to, Bharat छोड़ो आंदोलन किसके जवाब में शुरू किया गया था, यानी कि किसके लिए इसको शुरू किया गया था? तो ऑप्शन है आपके पास cabinet mission plan, Cripps proposal, Simon commission report या फिर वेवेल योजना। तो किसके लिए किया गया था? 53 की से ऑप्शन जो आ जाएगी आपके पास क्रिप्स प्रपोजल, ठीक है, जो क्रिप्स समझौता था उसके संबंध में इसको किया गया था, इसके जवाब में इसको शुरू किया गया था। अगले आपके पास waterfalls Victoria is associated with river, Victoria waterfall जो है किस नदी से जुड़ा हुआ है? अमेज़न, मिसौरी, सेंट लॉरेंस या फिर जाम्बेजी। तो ये जाम्बेजी नदी से जुड़ा हुआ है, डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। ओंग ट्राइब लिव इन, ओंग जनजाति कहाँ पर रहती है? अंडमान निकोबार आइसलैंड, दादरा और नगर हवेली, दमन और दीव और लक्षद्वीप। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा 55 का, अंडमान निकोबार आइसलैंड में ही रहती है, ठीक है, इस द्वीप समूह में ही रहती है। अगला क्वेश्चन आपके पास which of the following peninsular river is westward flowing, निम्न में से कौन सी प्रायद्वीपीय नदी पश्चिम की ओर बहती है? ऑप्शन है महानदी, गोदावरी, ताप्ती या फिर कावेरी। तो I think इसका आंसर नर्मदा होना चाहिए, आप एक बार चेक कर लेना, ठीक है, आपके डी ऑप्शन या कावेरी सही हो सकती है, नर्मदा, दोनों में से कोई एक होगी, चेक कर लेना एक बार। अगले आपके पास टेन डिग्री चैनल सेपरेट्स, दस डिग्री चैनल किस नदी को अलग कर, सॉरी किसको अलग करता है? Andaman and Nicobar, Nicobar and Sumatra, Maldives and Lakshadweep या फिर सुमात्रा एंड दीव। तो किसको अलग करता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर जो आ जाएगा आपके पास आ जाएगा ए, अंडमान एंड निकोबार को ये अलग करता है।
अगला क्वेश्चन आपके पास, ninth schedule for the constitution was added by, संविधान की नौवीं अनुसूची किसके द्वारा जोड़ी गई थी? First amendment, eighth amendment, ninth या फिर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। तो किसके द्वारा जोड़ी गई थी? इसका सही आंसर आ जाएगा आपके पास फर्स्ट अमेंडमेंट के द्वारा इसको जोड़ा गया था। और लास्ट ही क्वेश्चन है आज की वीडियो का, सॉरी लास्ट नहीं है, सेकंड लास्ट है। Which of the following countries is not a part of BRICS countries, इनमें से कौन सा देश ब्रिक्स देशों का हिस्सा नहीं है? ब्राज़ील, इंडोनेशिया, साउथ अफ्रीका या फिर रशिया। तो कौन सा नहीं है इनमें से? आपका इंडोनेशिया नहीं है, इंडिया है, तो आपकी भी ऑप्शन सही हो जाएगी। और लास्ट वाला क्वेश्चन आपके लिए है, which of the following is non poisonous snake found in India, Bharat में पाया जाने वाला गैर जहरीला सांप कौन सा है? रसल वाइपर, ठीक है, ये तो बड़ा खतरनाक होता है। इंडियन रॉक पाइथन, उसके बाद है स्केल्ड वाइपर या फिर कॉमन क्रैत। ये दोनों मैं बता देता हूँ बहुत ही खतरनाक होते हैं, अभी बहुत जहरीले होते हैं, और ये दोनों का आपको पता कर लेना है, ठीक है, ये आंसर आपके लिए रहेगा। और बाकी आपको यहाँ पे मैथ वाले भी मिल जाएंगे, नहीं मिले तो डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं लिंक, वहाँ से आपको मिल जाएंगे। और साथ में रेगुलर क्लासेस जो हमारी चल रही हैं, आप जुड़ना चाहते हैं उसके लिए तो आप हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया आज के क्वेश्चन पेपर में, क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस था और क्वेश्चन भी कुछ ऐसे पूछे गए थे कि भाई अगर इसने दस साल लगा के पढ़ा हो तभी वो ऐसे क्वेश्चन के आंसर अच्छे से बता पाएगा। और अभी चलो क्या ही बोल सकते हैं, लेकिन फिर भी जो भी है आप एक बार इसको कर लेना। जो भी इसमें रूल नंबर्स हैं एटलीस्ट वो आपको याद होने चाहिए, बाकी आपको आपके सिलेबस के ही याद करने हैं, ज़्यादा आपको यहाँ पे डीप में नहीं जाना है। और बाकी यहाँ पे रेगुलर क्लासेस भी हमारी चल रही हैं, आप जुड़ना चाहते हैं तो उसमें भी हमें मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.